Hello friends, welcome to Lawgically. और आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारी सीरीज Indian Contract Act की, और इसमें हम नया वीडियो आपके लिए लेके आए हैं जिसमें डिस्कस करेंगे हम वॉइड एग्रीमेंट्स को। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि क्या होते हैं वॉइड एग्रीमेंट्स। तो अगर हम section two G of contract act को देखेंगे तो वहां पे वॉइड एग्रीमेंट को डिफाइन किया गया है और बोला गया है कि ऐसा एग्रीमेंट जो कि लॉ एनफोर्स नहीं करा सकता, ऐसा एग्रीमेंट जिसको लॉ एनफोर्स नहीं करा सकता, इसको बोलेंगे वॉइड एग्रीमेंट। मतलब वो एग्रीमेंट कैसा हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अब ऐसे एग्रीमेंट्स कौन-कौन से होते हैं Contract Act में, ये भी बताए गए हैं हमको, तो देख लेते हैं कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहला, agreements of which consideration and objects are unlawful in parts. ऐसे एग्रीमेंट्स जिनका कंसिडरेशन और ऑब्जेक्ट्स पूरी तरीके से अनलॉफुल नहीं है लेकिन पार्ट्स में अनलॉफुल है। सेकेंड, एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन। ऐसे एग्रीमेंट जिनमें कंसिडरेशन नहीं है वो एग्रीमेंट्स वॉइड होते हैं। उसके अलावा ऐसे एग्रीमेंट्स जो किसी की मैरिज को रेस्ट्रेंट करें वो एग्रीमेंट्स वॉइड हैं। ऐसे एग्रीमेंट्स जो किसी के ट्रेड में रेस्ट्रेंट डालें या ट्रेड को रेस्ट्रेन करें वो एग्रीमेंट वॉइड्स हैं। उसके अलावा सेक्शन 28 कहता है कि वो एग्रीमेंट्स जो कि किसी, किसी के लीगल प्रोसीडिंग्स को, अ, अ, परस्यू करने से जो रेस्ट्रेन करें वो एग्रीमेंट्स वॉइड हैं। उसके अलावा अनमीनिंग एग्रीमेंट्स भी वॉइड होते हैं जिनका मीनिंग ना निकाल, निकाला जा सके। वेजरिंग एग्रीमेंट्स भी वॉइड होते हैं। और उसके अलावा वो एग्रीमेंट्स जिसमें दो लोग कोई इम्पॉसिबल एक्ट करने के की बात करते हैं, के लिए कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वो भी एग्रीमेंट जो है सेक्शन 56 के अंदर वॉइड करार दिए गए हैं। तो ये सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एग्रीमेंट्स हैं जिनको बोला गया है Contract Act में, स्पेसिफिकली बोला गया है कि ये जो एग्रीमेंट्स हैं ये तो वॉइड एग्रीमेंट्स होंगे, मतलब ये शून्य एग्रीमेंट्स होंगे। ऐसे एग्रीमेंट्स को एनफोर्स नहीं कराया जा सकता इन एनी सिनेरियो। अब एक एक करके हम इन सारे, अ, जो, अ, एग्रीमेंट्स हैं इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला, agreements of which consideration and objects are unlawful in part. मैंने आपको बताया कि ऐसा एग्रीमेंट जिसमें पूरा कंसिडरेशन या पूरा ऑब्जेक्ट जो है वो अनलॉफुल नहीं है, बल्कि उनका कुछ हिस्सा जो है वो अनलॉफुल है। तो अगर ऐसा कोई कंसिडरेशन या ऑब्जेक्ट है तो भी वो एग्रीमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। ओके, जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है कि ए ने प्रॉमिस किया बी से कि मैं आपके जो लीगल धंधा है जिसमें आप इंडिगो मैन्युफैक्चर करते हैं उसको भी देखूंगा, और आपका जो इलीगल धंधा है जिसमें आप कई सारे आर्टिकल्स को ट्रैफिक करते हैं उनको भी देखूंगा, और इन दोनों के बदले एक मुश्त दस हजार रुपए मुझे चाहिए। यहाँ पे ए एग्री कर जाता है इस एग्रीमेंट से। तो यहाँ पे क्या होगा कि चूंकि इंडिगो वाला तो लीगल पार्ट है और ये जो ट्रैफिकिंग वाला पार्ट है ये इलीगल पार्ट है, तो ये टोटल एग्रीमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। ये पूरा एग्रीमेंट वॉइड हो जाएगा because यहाँ पे जो कंसिडरेशन है और ऑब्जेक्ट है वो अनलॉफुल है इन पार्ट। ओके, Now if any part of a single consideration, कोई एक सिंगल कंसिडरेशन का कोई पार्ट फॉर वन और मोर ऑब्जेक्ट्स या फिर सिंगल ऑब्जेक्ट्स के लिए वन और मोर कंसिडरेशन का कोई भी पार्ट अनलॉफुल है तो वह एग्रीमेंट क्या हो जाएगा, वॉइड हो जाएगा। यही एग्जांपल जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है, यहाँ पे बताया, ये भी यही, यही एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है। अब एक एग्जांपल में एक बात भी देख लीजिए, अगर मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट ये होता है कि बी कहता है कि इंडिगो की जो खेती आप कर रहे हैं, इंडिगो की जो लीगल मैन्युफैक्चरिंग आप कर रहे हैं, इसके लिए तो मैं 5000 रुपीज लूंगा, ठीक है, और ये जो इलीगल ट्रैफिकिंग है इसके लिए भी मैं 5000 रुपीज लूंगा। अब यहां पे ये जो पार्ट होगा, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट जो है वो लीगल है और ये वाला जो पार्ट है, सेकेंड वाला पार्ट जो है वो इलीगल है। तो अगर ऐसा सिनेरियो कहीं भी आता है कि जब हम लीगल पार्ट को इलीगल पार्ट से सेवर कर सकते हैं, अलग कर सकते हैं, तो लीगल वाला पार्ट जो है वो वैलिड हो जाएगा और इलीगल वाला पार्ट जो है वो वॉइड हो जाएगा। तो यहाँ पे ये जो लीगल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इंडिगो वाला जो पार्ट था जिसके लिए 5000 रुपए मिल रहे थे, ये तो वॉइड हो जाएगा, बट सेकंड वाला पार्ट ये जो लीगल हो जाएगा और जो सेकंड वाला पार्ट है वो वॉइड हो जाएगा। लेकिन अगर टोटल मिला के दोनों का ही एक मुश्त पैसा 10,000 रुपए जब मिल रहा था, तब उस सिनेरियो में चूंकि सेवियर नहीं किया जा सकता था, अलग नहीं किया जा सकता था, हमें ये नहीं पता था कि उस 10,000 में से को-, कितना हिस्सा लीगल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ इंडिगो के लिए जा रहा है और कितना, अ, पैसा उसको दिया जा रहा है for trafficking of illegal items. तो इन that case वो पूरा जो एग्रीमेंट होता वो एग्रीमेंट कैसा होता, वॉइड एग्रीमेंट होता। तो देखिए हमारे जस्टिस, हमारे क्या जस्टिस विलिस थे, उन्होंने ये बात बोली थी कि where you can not sever the illegal part of legal, illegal part from the legal part of a covenant, the contract is all together void. जब आप लीगल पार्ट को लीगल पार्ट से नहीं अलग कर पा रहे हैं तो वो कॉन्ट्रैक्ट पूरी तरीके से वॉइड होगा, लेकिन अगर आप अलग कर पाते हैं तो रिजेक्ट कर दीजिए आप बैड पार्ट को और रिटेन कर लीजिए आप गुड पार्ट को। ओके, नाउ अगला हम बात करते हैं एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन। सेक्शन 25 साफ-साफ कहता है कि अगर कंसिडरेशन नहीं है किसी कॉन्ट्रैक्ट में तो वो कॉन्ट्रैक्ट कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं है, वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड है, वो एग्रीमेंट वॉइड है। ओके, लेकिन एक तरफ एक वो ये बात कहता है, दूसरी तरफ वो तीन एक्सेप्शंस भी दे देता है। तीन एक्सेप्शंस क्या देता है? पहला एक्सेप्शन है natural love and affection. Section 25 का सब क्लॉज 1 ये बात कहता है कि अगर दो लोगों के बीच में on the account of natural love and affection, on the account of natural love and affection कोई कॉन्ट्रैक्ट होता है, written agreement, written and registered agreement होता है कि जिसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी को कोई बेनिफिट प्रोवाइड कर रही है, तो यहाँ पे बी को वापस देने की कोई जरूरत नहीं है, केवल इतना ही, इतने से ही कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा। लेकिन दो चीजें इंपॉर्टेंट है, नेचुरल लव एंड अफेक्शन होना चाहिए और रिटन एंड रजिस्टर्ड एग्रीमेंट होना चाहिए। रिटन एंड रजिस्टर्ड एग्रीमेंट होना चाहिए और नेचुरल लव एंड अफेक्शन होना चाहिए। और तीसरी बात यह भी है कि दोनों जो लोग हैं वो नियर रिलेटिव्स होने चाहिए। नियर रिलेटिव्स का मतलब या तो वो ब्लड से रिलेटेड हो, या वो मैरिज से रिलेटेड हो, या वो एडॉप्शन से रिलेटेड हो। ओके, यहाँ पे एक केस था राजलखी दबी वर्सेस भूतनाथ मुखर्जी का। इसमें यह हुआ था कि ए एक हस्बैंड था, बी एक वाइफ थी। ए ने बी के लिए, ए जो हस्बैंड था वाइफ के लिए उसने एग्रीमेंट किया कि वो उसको कुछ पैसा देगा और सेपरेट रेजिडेंस देगा। बाद में ए ने देने से मना कर दिया बी को, तो बी पहुँच गई कोर्ट के पास, उसने बोला कि ये जो एग्रीमेंट था it was on the account of natural love and affection और रिटर्न रजिस्टर्ड एग्रीमेंट भी था। अब जो है ए दे, पैसा देने से मना कर रहा है, तो बी ने यहाँ पे तो कोर्ट ने यहाँ पे बोला कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट था it was not on the account of natural love and affection, क्योंकि बी का जो सबस्टेंस था कॉन्ट्रैक्ट का, उस जो ऑब्जेक्टिव था कॉन्ट्रैक्ट का, उसमें यह था कि बी को सेपरेट रेजिडेंस दिया जाएगा, उसको मेंटेनेंस दिया जाएगा। तो यहाँ पे natural love and affection की बात तो आ ही नहीं सकती। तो इस केस में इस एग्रीमेंट को वॉइड एग्रीमेंट बोला गया था। इसके बाद सेकेंड जो एक्सेप्शन है वो है पास्ट वॉलंटरी सर्विस। मान लीजिए एक ए है और एक बी है। ए ने पुराने टाइम पे कभी एक बी के लिए कोई पास्ट वॉलंटरी सर्विस की थी, बी प्रेजेंट में ए की वो सर्विस को एक्नॉलेज कर रहा है और ये कह रहा है कि वो उसके लिए उसको कंपनसेट करेगा, तो ये जो बी का प्रॉमिस है ये क्या बन जाएगा, एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा और यहाँ पे कंसिडरेशन की जरूरत नहीं रहेगी। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये देखने वाली है कि ए का जो यहाँ पे पा-, पास्ट काम होना चाहिए that must be voluntary, और वो बी के कहने पे नहीं किया होना चाहिए, क्योंकि अगर बी के कहने पे वो काम किया हुआ होगा तो वो कंसिडरेशन बन जाएगा, पास्ट कंसिडरेशन बन जाएगा, पास्ट वॉलंटरी सर्विस नहीं रह जाएगी। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं टाइम बार्ड डेट की। ये कहा गया है कि मान लीजिए ए और बी दो पार्टीज हैं, ए ने कुछ साल पहले बी को, अ, कुछ पैसा दिया था, मान लीजिए पांच हजार रुपए दिए थे, ठीक है, लेकिन ए ने वो पैसे बी से वापस मांगे नहीं, काफी समय हो गया है। अब जो है, जो लीगल टाइम है, जो, अ, लिमिटेशन एक्ट में लीगल टाइम दिया गया है जिसमें वो पैसा वापस ले सकता था, वो ओवर हो चुका है। लेकिन फिर भी बी ने क्या किया, बी ने ए से बोला कि ऐसा है मैं तुमको दो हजार रुपए दूँगा, ठीक है, और ये केवल उसने एक्नॉलेज नहीं किया, उसने ये राइटिंग में दिया उसको और ये वो उसने साइन भी किया, ठीक है। तो यहाँ पे जो बी का ये जो प्रॉमिस है कि वो टाइम बार डेट को वापस देगा, प्रॉमिस कर, पे, पे करेगा, तो ये जो प्रॉमिस हो गया ये क्या हो जाएगा, ये वैलिड होगा और ये वॉइड नहीं होगा। क्लियर? ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक क्या, नेक्स्ट टाइप के एग्रीमेंट पे जो कि वॉइड होते हैं वो जिनको बोला गया रेस्ट्रेंट ऑफ मैरिज। अगर आप किसी को शादी करने से रोकते हैं, भले चाहे वो पूर्णतः रोकें शादी करने से, या फिर आप कुछ समय के लिए रोकें, या किसी एक पर्सन से शादी करने के लिए रोकें, या आप किसी क्लास ऑफ पर्सन से शादी करने के लिए रोकें, ये हर तरीके के जो एग्रीमेंट हैं, ये एग्रीमेंट क्या होंगे, वॉइड होंगे। भले चाहे जनरल रेस्ट्रेंट हो चाहे पार्शियल रेस्ट्रेंट हो, इस बात से फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप किसी को, अ, कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू शादी करने से रोकते हैं, उसकी शादी करने की जो आज़ादी है, फ्रीडम है, उसके ऊपर रेस्ट्रेंट लगाते हैं, तो ये माना जाएगा कि आपने एग्रीमेंट किया in the restraint of marriage. और सेक्शन 26 साफ-साफ कहता है कि ऐसा एग्रीमेंट जो है वो होगा V O I D, void.
एक एक्सेप्शन है, माइनर के रिस्पेक्ट में अगर आप ऐसा एग्रीमेंट करते हैं तो वो एग्रीमेंट वैलिड हो जाएगा। एक बात यहाँ पे ये ध्यान रखने वाली है कि मैरिज करने के लिए अगर आप रोक रहे हैं, वहां पे रेस्ट्रेंट लग रहा है तो तो वो वॉइड है, लेकिन अगर रीमैरिज पे पेनाल्टी लग रही है तो वो वॉइड नहीं होगा। इसका क्या एग्जाम्पल है? इसका एग्जाम्पल है राव रानी वर्सेस गुलाब रानी। इस केस में क्या हुआ था कि ए और बी ये दो विधवाएं थी सी की, ठीक है। ए और बी दोनों ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट किया कि अगर दोनों में से कोई भी औरत दोबारा शादी करती है तो सी की जो प्रॉपर्टी में जो हिस्सा है उस पर, उस औरत का, वो, अ, इंसान, वो जो औरत है वो उसे छोड़ देगी, वो जो विडो है वो उसे छोड़ देगी। अब यहाँ पे अगर वो कोर्ट में जाती है और ये कहती है कि this is agreement in restraint of marriage, तो कोर्ट ने इस केस में ये बोला था कि this is not an agreement in restraint of marriage, this is just a penalty upon remarriage, okay, and such agreement was upheld, और ऐसे एग्रीमेंट को अपहेल्ड कर दिया गया था। इसके बाद हम बात करते हैं agreement in restraint of trade. तो कोर्ट्स ने, अ, ये बात बोली हुई है कि अगर सेक्शन, कोर्ट्स ने क्या सेक्शन 27 नहीं ये बात बोली हुई है कि अगर आप कोई भी ऐसा एग्रीमेंट करते हैं जो किसी के प्रोफेशन, ट्रेड या बिजनेस को कैरी आउट करने से रोकता है, लॉफुल होना चाहिए ऑफ कोर्स, कैरी आउट करने से रोकता है, तो उसको हम वॉइड मानेंगे, ठीक है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो हमको देता है freedom of trade and commerce. तो ये एक तरीके से क्या हो गया, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो गया। तो जैसे लेजिस्लेचर जो है वो इस राइट को नहीं ले सकता बिकॉज वो कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्टेड है, तो लेजिस्लेचर जो है वो इंडिविजुअल्स को भी अलाउ नहीं कर सकता कि वो बार्टर कर दे अपने रा-, अ, इस राइट को by way of agreement. Okay, section 24 सब प्लेन टर्म्स में कहता है कि every, every agreement by which one is restrained from exercising a lawful profession, trade और business of any kind is void to that extent. वो उस एक्सटेंट तक वॉइड होता है। देखिए अब इसमें एक और चीज आती है, एक आती है जनरल रेस्ट्रेंट, एक पार्शियल रेस्ट्रेंट आता है। इंग्लिश लॉ जो है वो जनरल रेस्ट्रेंट और पार्शियल रेस्ट्रेंट को रिकॉग्नाइज करता है, लेकिन इंडियन लॉ जो है वो इस डिस्टिंक्शन को रिकॉग्नाइज नहीं करता है और वो ये कहता है कि रेस्ट्रिक्शन चाहे जैसा हो, चाहे वो पार्शियल हो चाहे वो, अ, जनरल हो, हमें इस बात से मतलब नहीं है, एग्रीमेंट तब भी वॉइड होगा। इसका एक एग्जाम्पल है मधुप चंद्र वर्सेस राजकुमार। इस केस में क्या हुआ कि ए था और बी था। ए ने बी से ये बोला कि ऐसा करो कि तुम इस लोकेलिटी में अपनी दुकान बंद कर दो, मेरी मेरी भी क्योंकि सेम दुकान है, तो तुम इस लोकेलिटी में अपनी दुकान बंद कर दो, मैं तुम्हें इसके बदले में कुछ पैसा दूंगा, ठीक है, मैं तुम्हें इसके बदले में 1 लाख रुपए दूंगा, ठीक है। बी ने अपनी दुकान बंद कर दी, लेकिन ए ने 1 लाख रुपए देने से मना कर दिया। अब बी कोर्ट में गया और कोर्ट में ये कह रहा है कि इस कॉन्ट्रैक्ट को एनफोर्स कराओ।
कोर्ट ये कह रही है कि ये कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्स नहीं हो सकता बिकॉज ये contract in restraint of trade किया गया है। बी का एग्रीमेंट, बी का आर्गुमेंट यहाँ पे ये था कि देखिए ये रेस्ट्रेंट ऑफ ट्रेड नहीं है क्योंकि यहाँ पे पार्शियल रेस्ट्रेंट हुआ है, जनरल रेस्ट्रेंट नहीं हुआ है। बी ये कह रहा है कि मेरा जो, मेरी जो दुकान है वो मुझे केवल इस लोकेलिटी में खोलने से मना किया गया है, ना कि पूरे शहर में। मैं पूरे शहर में कहीं भी जाके शॉप खोल सकता हूँ लेकिन बस इस लोकेलिटी में नहीं खोल सकता। तो ये हुआ पार्शियल रेस्ट्रेंट, ना कि जनरल रेस्ट्रेंट। कोर्ट ने बोला कि इंडियन लॉ जो है वो पार्शियल रेस्ट्रेंट और जनरल रेस्ट्रेंट के बीच का डिस्टिंक्शन नहीं रिकॉग्नाइज करता है और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो क्या होगा, वॉइड होगा। The court held that agreement to, uh, agreement void and remarked that Indian law as laid down under section 27 does not distinguish between partial restraint or general restraint. Okay. अब सेक्शन जो 27 है उसमें कुछ एक्सेप्शंस दिए हुए हैं उसके। सबसे पहला जो एक्सेप्शन दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेल ऑफ गुडविल का। इसमें बोला गया कि जब मान लीजिए एक ए पर्सन जो है और बी पर्सन दोनों के बीच में एग्रीमेंट होता है और ए अपने बिजनेस की गुडविल बेच देता है बी को, तब उस केस में ए के ऊपर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। सबसे पहला रेस्ट्रिक्शन क्या लगाया जाएगा कि उससे ये कहा जाएगा कि आप सिमिलर बिजनेस नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरा, आप सिमिलर बिजनेस नहीं करेंगे प्लस वो बिजनेस स्पेसिफाइड लिमिट्स के अंदर नहीं करेंगे, so long as the buyer और any person deriving title of the goodwill from him carries on a business there on. जब तक उस एरिया में वो जो बायर है वो बिजनेस अपना कर रहा है तब तक उस एरिया में आप अपना बिजनेस नहीं करेंगे। और इन दोनों में एक कंडीशन लगी हुई है कि कोर्ट को बस ये लिमिट जो है वो रीजनेबल लगनी चाहिए। ओके, गुडविल होती क्या है? तो गुडविल कुछ नहीं होती, गुडविल इज आ, अ, समझ लीजिए प्रिजम्पशन कि एक ओल्ड कस्टमर जो है वो ओल्ड प्लेस पर ही जाएगा, ठीक है। Ann Drago versus George Stratford Hunt case में बोला गया था कि goodwill is very sap and life of a business without which the business would yield no profit. Goodwill ही होता है जो बिजनेस को चलाता है और गुडविल के बिना बिजनेस जो है वो कोई भी प्रॉफिट नहीं देगा। उसके अलावा सेकेंड इन्होंने रेस्ट्रिक्शन बताया है कि एक्सेप्शन बताया है कि पार्टनरशिप एक्ट के अंदर कुछ, अ, कुछ सेक्शंस हैं जहां पे एक पार्टनर को जो है कुछ बिजनेस करने से रोका जा सकता है। कब कब रोका जा सकता है? जब वो पार्टनर कंटिन्यूइंग पार्टनर हो, वो फर्म में काम कर रहा हो तो उसे बोला जाएगा कि आप जो है फर्म के बिजनेस के अलावा किसी और बिजनेस को कंटिन्यू नहीं कर सकते हैं। अगर आप आउटगोइंग पार्टनर हैं, मतलब आप, अ, छोड़ के जा रहे हैं पार्टनरशिप को, तो उसके ऊपर कंडीशन लगाई जा सकती है सेक्शन 36 सब क्लॉज 2 में कि आप सिमिलर बिजनेस नहीं करेंगे। उसके बाद restraint in anticipation of dissolution, कि डिसोल्यूशन हो रहा है, अ, पार्टनरशिप का, उसके एंटिसिपेशन में आप रेस्ट्रेंट लगा सकते हैं कि आप सिमिलर बिजनेस नहीं करेंगे। उसके बाद restraint when the goodwill of the firm is sold, जब फर्म की गुडविल सेल की जा रही है तो आप रेस्ट्रेंट लगा सकते हैं 55 सब क्लॉज 3 में।
ओके, तो ये जो है एक्सेप्शन, ये जो है आपका एग्रीमेंट यहाँ पे खत्म होता है, agreement in restraint of trade. अब हम बात कर लेते हैं agreement in restraint of legal proceedings. मेरे ख्याल से आज का वीडियो यहाँ पे मतलब भर का लंबा बन चुका है। इसके आगे की कहानी agreement of, agreement in restraint of legal proceedings जो है वो अगले क्लास में, अगली वीडियो में इसको कंप्लीट करेंगे। अ, आज के लिए हम इतना ही यहाँ पे रखते हैं। तो अगली बार हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए thank you and happy learning.